हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एग्जाम तौर में। आज के इस वीडियो में हम लोग इंटर ट्वेल्थ परीक्षा 2022 के लिए chemistry का मोस्ट इंपॉर्टेंट objective questions को देखने वाले हैं। दोस्तों, chemistry का पूरे बुक का निचोड़ मॉडल पेपर देखने वाले हैं जो आपके बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। दोस्तों, आपको पता होना चाहिए आपके बोर्ड परीक्षा 2022 में chemistry में 35 मार्क्स के objective questions पूछे जाते हैं और इस 35 मार्क्स में 2022 में 30 मार्क्स तो डेफिनेटली गेन करना है 2022 में। अगर इस 10 मॉडल सेट को लगा लेते हो दोस्तों बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए, तो मैं आपको गारंटी के साथ बोलना चाहता हूं, विश्वास दिलाता हूं कि आपके बोर्ड परीक्षा में इस 10 मॉडल सेट को लगाने के बाद 20 से 22 अंक आपको डेफिनेटली अर्जित हो जाएंगे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग मॉडल सेट नंबर फर्स्ट देखने वाले हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन को देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोग खुद से ट्राई कर सकते हैं अगर आप लोग शुरू से पढ़े हैं तो। चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस मॉडल सेट में पूरे बुक का मतलब जितने भी चैप्टर दिए गए हैं सबसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को इस वीडियो में इंक्लूड किया गया है। हम लोग का टारगेट है दस मॉडल सेट कम से कम आपको लगाने ही लगाने हैं। चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन को देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और दोस्तों इस वीडियो में ऐसा एक भी क्वेश्चन को मेंशन यानी इंक्लूड नहीं किया गया है जो आपके 2022 के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना है आपको, जिससे कि सारा का सारा क्वेश्चन आपको याद हो जाए। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, NaCl क्रिस्टल की संरचना होती है। आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, फिर भी आप लोग आंसर को ध्यान में रखें जिससे कि आपके बोर्ड परीक्षा में अच्छे मार्क्स आए। समय को ध्यान में रखते हुए आंसर पे आपको फोकस करना है। तो पहला क्वेश्चन है, NaCl क्रिस्टल की संरचना कैसी होती है? तो फलक केंद्रित। आपके बोर्ड परीक्षा में इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज़्यादा टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं है दोस्तों। तो आपको बस फोकस रखना है, जितना भी हम क्वेश्चन करवा रहे हैं इतने पे फोकस रखना है आपको। NaCl क्रिस्टल की संरचना कैसी होती है? फलक केंद्रित। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घनाकार संरचना में पिंड केंद्रित परमाणु की समन्वय संख्या होती है। घनाकार संरचना में पिंड केंद्रित पिंड केंद्रित परमाणु की समन्वय संख्या कितनी होती है? तो सिंपल सा आपको याद रखना है एट। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। घनाकार संरचना में पिंड केंद्रित परमाणु की समन्वय संख्या कितनी होती है? आठ। एक से दो बार वीडियो को देख लीजिएगा दोस्तों, आपके आपको याद हो जाएगा। इस क्वेश्चन पे ट्रिपल स्टार लगा लीजिए दोस्तों, आपके बोर्ड परीक्षा में काफ़ी बार पूछे गए प्रश्न और फर्स्ट पे भी ट्रिपल स्टार लगा लीजिए। मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या होती है, मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या कितनी होती है? तो सिंपल सा आपको याद रखना है दोस्तों seven. Option number B correct हो जाएगा। मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या कितनी होती है? सेवन। मैं दो बार तीन बार रिपीट कर दे रहा हूं दोस्तों, जिससे कि आपको याद करने में कोई दिक्कत ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे ट्रिपल स्टार लगा लीजिए। भौतिक अधिशोषण की दर किसके द्वारा बढ़ता है? इनमें से कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा दोस्तों, आपको बताना है। भौतिक अधिशोषण की दर किसके द्वारा बढ़ता है? तो सिंपल सा आपको याद रखना है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। तापक्रम घटाकर जो है भौतिक अधिशोषण की दर को बढ़ाया जाता है। तापक्रम डिक्रीज कीजिएगा तो भौतिक अधिशोषण की दर क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी VVI क्वेश्चन है, ट्रिपल स्टार लगा लीजिए। वेग स्थिरांक यानी के जो है इसका मात्रक है, संकेत है, वेग स्थिरांक का मान निर्भर करता है। इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो वेग स्थिरांक के पर निर्भर करता है? तो सिंपल सा आपको याद रखना है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। वेग स्थिरांक यानी के का मान निर्भर करता है तापक्रम पर। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा दोस्तों, आपको याद कर लेना। इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके बोर्ड परीक्षा में, तो आपको फोकस रखना है दोस्तों। और वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। लोहा एक डैश है, लोहा एक डैश है, अनुचुंबकीय पदार्थ है, प्रतिचुंबकीय पदार्थ है, फेरोचुंबकीय पदार्थ है और जो फेरी चुंबकीय पदार्थ है आपको बताना है। तो लोहा एक क्या है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा फेरोचुंबकीय पदार्थ है। लोहा क्या है, एक फेरोचुंबकीय पदार्थ। इस क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफी VVI क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन पे ट्रिपल स्टार लगा लीजिए दोस्तों, आपके बोर्ड परीक्षा 2022 में डेफिनेटली आएगा। आर्हेनियस समीकरण है, इनमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कौन सा आर्हेनियस समीकरण है आपको बताना है। तो दोस्तों सिंपल सा आपको याद रखना है, VVI क्वेश्चन है 2022 के लिए। तो आर्हेनियस समीकरण आपको याद कर लेने हैं, के बराबर ए ई पर पावर माइनस ई ए बटे आर टी करके आपको याद रखना है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। के जो है यहाँ पे दोस्तों काइनेटिक एनर्जी है, आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन भी VVI क्वेश्चन है जो 2022 के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन कली गतिवीय प्रॉपर्टी नहीं है, इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है कली गतिवीय प्रॉपर्टी नहीं है। तो सिंपल सा आपको याद रख लेना है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा बाष्प दबाव। ऑप्शन नंबर आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत अपघटन का उपयोग होता है। ये क्वेश्चन आपके 2022 में डेफिनेटली आ सकता है दोस्तों, ट्रिपल स्टार लगा लीजिए। विद्युत अपघटन का उपयोग इनमें से कौन सा ऑप्शन में होता है आपको बताना है। तो सिंपल सा आपको याद रखना है, विद्युत शोधन में और विद्युत लेपन में, दोनों ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी क और ख दोनों ऑप्शन सही हो जाएगा। विद्युत अपघटन का उपयोग होता है विद्युत शोधन में और विद्युत लेपन में। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। जल में साबुन के क्लोराइडी कण डैश होते हैं। जल में साबुन के क्लोराइडी कण क्या होते हैं? ऋणात्मक होते हैं, अनावेशित होते हैं, धनावेशित होते हैं या दोनों होते हैं, आपको बताना है। तो सिंपल सा आपको याद रखना है, जल में जो साबुन का क्लोराइडी कण होते हैं वह होते हैं आपका ऋणावेशित, ऋणावेशित होते हैं दोस्तों। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको याद कर लेने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों, दूध है, इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो दूध का जो है ये देता है, प्रॉपर्टी देता है? तो सिंपल सा आपको याद रखना है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। जल में बसाओं का डिस्पर्सन जो है वह एक लिक्विड यानी दूध है, जल में बसाओं का डिस्पर्सन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सी एच आई थ्री का प्रतिरोधी प्रभाव है, सी एच आई थ्री का प्रतिरोधी प्रभाव आपको बताना है दोस्तों। तो सिंपल सा आपको याद रख, रख लेना है दोस्तों, मुक्त आयोडीन के कारण। सी एच आई थ्री का प्रतिरोधी प्रभाव किसके कारण होता है? मुक्त आयोडीन के कारण। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सेकेंडरी एल्कील, एल्कील हेलाइड है? आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा एक सेकेंडरी एल्कील हेलाइड है। तो सिंपल सा आपको याद रख लेना है दोस्तों, option number D isopropyl chloride जो है दोस्तों, इनमें से सेकेंडरी एल्कील हेलाइड है, आइसोप्रोपाइल क्लोराइड। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। C F two C L two का उपयोग होता है एक, इस क्वेश्चन पे ट्रिपल स्टार लगा लीजिए, आपके बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए इंपॉर्टेंट है। तो C F two bond C L two का उपयोग किसमें किया जाता है? तो सिंपल से आपको याद रख लेना है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जा, हो जाएगा दोस्तों, प्रतिस्तक, प्रशीतक के रूप में किया जाता है सी एफ टू और सी एल टू का उपयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, एल्कील हेलाइड को एल्कोहल में डैश के द्वारा बदला जाता है। तो सिंपल सा आपको याद रख, रख लेना है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा, आपको याद रख लेना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सब्स्टिट्यूशन करके आपको याद रख लेना है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, लुकास परीक्षण का उपयोग किसमें किया जाता है? तो सिंपल सा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, अल्कोहल के विभेद में लुकास परीक्षण का जो है उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फेहलिंग परीक्षण, फेहलिंग परीक्षण किसके लिए धनात्मक होता है? आपके पास चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से कौन सा जो है फेहलिंग एक्सपेरिमेंट धनात्मक जो है रिजल्ट आता है? तो सिंपल से आपको याद रख लेना है, ऑप्शन नंबर ए एसी एसीटल्डिहाइड करके आपको याद रख लेना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से किसमें एल्डोल संघनन नहीं होता है? निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन होगा जो एल्डोल संघनन का जो है प्रतिक्रिया नहीं होता है? तो सिंपल सा आपको याद रख लेना है ऑप्शन नंबर सी बेंजल्डिहाइड करके आपको याद रख लेना है, जो, जो कि एल्डोल संघनन नहीं होता है इसमें। नेक्स्ट है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन पे ट्रिपल स्टार लगा लीजिए, कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र है। तो सिंपल सा आपको याद रख लेना है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा, C X bond H two O bond Y करके आपको याद रख लेना है, कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है। नेक्स्ट है दोस्तों, ग्लूकोज का बल्य संरचना में कायरल कार्बन की परमाणु की संख्या होती है। तो सिंपल सा आपको याद रख लेना है, इस क्वेश्चन पे भी ट्रिपल स्टार लगा लीजिए, आपके बोर्ड परीक्षा में डेफिनेटली आएगा। तो ग्लूकोज की बलीय संरचना में कायरल कार्बन की संख्या होती है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा फोर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किस ग्रुप के तत्व को संक्रमण तत्व कहा जाता है। इस क्वेश्चन पे भी ट्रिपल स्टार लगा लीजिए, जो कि VVI क्वेश्चन है। तो डी ब्लॉक के तत्व को संक्रमण तत्व कहा जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सोडियम आवर्त सारणी में किस ग्रुप के तत्व है। इस क्वेश्चन पे भी ट्रिपल स्टार लगा लीजिए, जो 2022 के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो सोडियम जो है आवर्त सारणी के किस ग्रुप का सदस्य माना जाता है जो होता है दोस्तों, तो सिंपल से आपको याद रख लेना है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। ग्रुप वन ए करके आपको याद रख लेना है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देख लेते हैं, इस क्वेश्चन पे भी ट्रिपल स्टार लगा लीजिए, जो 2022 के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक्स सी एफ फोर का आकार इनमें से कौन सा होता है? तो सिंपल से आपको याद रख लेना है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी सवलयाकार प्लेनर करके एक्स सी एफ फोर का आकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सी धातु प्राकृतिक में मुक्त अवस्था में पाई जाती है? ट्रिपल स्टार लगा लीजिए। तो सोडियम करके आपको याद रख लेना है दोस्तों, option number C, option number इसका जो है डी हो जाएगा राइट आंसर दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सी धातु मुक्त अवस्था में पाई जाती है? तो सिंपल से आपको याद रख लेना है सोना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा क्षारीय भूमिज तत्व है? तो सिंपल से आपको याद रख लेना है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, कैल्शियम। निम्नलिखित में से कौन सा क्षारीय भूमिज तत्व है? कैल्शियम। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा धातु तापक्रम साधारण तापक्रम पर द्रव्य होता है? तो पारा करके आपको याद रख लेना है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है।